हेलो एवरीवन, मैं दीक्षा, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में। Vision IAS के PT 365 को कंप्लीट किया जा रहा है, जिसमें आज का जो हमारा पार्ट है वह पार्ट सेकेंड थर्ड है, क्योंकि अभी तक अभी इसके पार्ट फर्स्ट और पार्ट सेकंड को कवर कर लिया गया है। पार्ट फर्स्ट के अंतर्गत आपके दो मेजर टॉपिक को कंप्लीट किया गया और पार्ट सेकंड के अंतर्गत थर्ड मेजर टॉपिक को, जिसके अंत और आज जो हमारा पार्ट है पार्ट थर्ड है, जिसके अंतर्गत जो आपके काफ़ी मेजर टॉपिक बचे हुए हैं उनके संदर्भ में पढ़ते हैं। यह जो Vision IAS का जो PT 365 चलाया जा रहा है वो अप्रैल 2023 से दिसंबर 2023 के करंट अफेयर को कंप्लीट करता है, जिसमें अभी तक आपका पॉलिटी और इकोनॉमी का कंप्लीट हो गया है। अगर आपने देखा नहीं है तो आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं, जहाँ पर PT 365 2024 करके वहाँ पर है, तो वहाँ से आप देख सकते हैं। फिर आता है आपका कि एनवायरनमेंट का, तो एनवायरनमेंट के भी दो पार्ट कंप्लीट कर लिए हैं। आज का जो हमारा पार्ट थर्ड है। पीडीएफ प्राप्त करने के लिए आप हमारे Telegram channel UPSC PSC with Deeksha को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर आपको पीडीएफ प्राप्त होगी। Vision IAS के PT 365 को कंप्लीट करने का जो उद्देश्य होता है वह पूरा एक साल के करंट अफेयर को कंप्लीट करना होता है, जो कि अभी तक इसमें अप्रैल 2023 से दिसंबर 2023 के करंट अफेयर को कंप्लीट करेगा और इसका जो अपडेटेड पार्ट आएगा वो जनवरी से अप्रैल तक के करंट अफेयर को कंप्लीट करेगा। जब तक आप ये वाले मतलब प्रत्येक सब्जेक्ट वाइज आप आपके ये वाले कंप्लीट हो जाएंगे तो उसके बाद आपका अपडेटेड पार्ट आने लगेगा। तो आपकी तैयारी को बेहतर करने के लिए ये काफ़ी बड़ा मेजर रोल निभाती है। चलिए तो शुरू करते हैं। शुरू करने के पहले आपको बता देते हैं कि कौन-कौन टॉपिक कंप्लीट हो गए हैं। जैसे जलवायु परिवर्तन कंप्लीट हो गया है, इसके बाद आता है प्रदूषण, अब जो अभी पढ़ रहे हैं उसमें जैव विविधता भी कंप्लीट हो गया है, बट इसके कुछ टॉपिक रह गए हैं उनको कंप्लीट करते हैं। फिर साथ ही साथ जो हमारा टॉपिक होगा वह संधारणीय विकास के संदर्भ में पढ़ा जाएगा। चलिए तो शुरू करते हैं। पार्ट सेकंड के अंतर्गत हमने पढ़ा हुआ था स्पीसीज तक, जिसमें ये आज जो स्पीसीज पढ़ेंगे वह पेंगोलिन के बारे में पढ़ेंगे, जिसमें आता है कि पेंगोलिन आखिर चर्चा में क्यों है। तो पेंगोलिन की चर्चा में होने का रीजन है कि चीन में अत्यधिक इंडेंजर्ड पेंगोलिन की एक नई प्रजाति की खोज की गई है, इसके कारण ये चर्चा का विषय बना हुआ है। इनके संरक्षण की स्थिति को देखते हैं कि तो इसे आईयूसीएन की इंडेंजर्ड स्पीसीज के अंतर्गत रखा जाता है और वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 की अनुसूची 1 के अंतर्गत शामिल किया गया है और साइट्स के परिशिष्ट 1 के अंतर्गत ही आती है। पेंगोलिन जो है यह पृथ्वी पर पाया जाने वाला एकमात्र स्तनधारी होता है जो कि पूरी तरह से सलकों से ढका रहता है, जैसा कि आप इस डायग्राम में देख सकते हैं। वयस्क नर का आकार मादा से लगभग एक तिहाई बड़ा होता है और यदि खतरा हो तो ये सख्त गेंद का रूप धारण कर लेता है। तो जब इसकी प्रजाति को या पेंगोलिन को खतरा होता है तो ये अपने आकार को मोल्ड करके एक गेंद का रूप ले लेता है। तो इस स्थिति से मोड़ के वो अपने आप को एक बॉल के रूप में कन्वर्ट कर लेता है। आपको बता दें कि ये जो अफ्रीका में और एशिया में इनकी टोटल चार चार प्रजातियां पाई जाती हैं। अफ्रीका में पाई जाने वाली चार प्रजातियों के अंतर्गत आता है जैसे काले पेट वाला पेंगोलिन, सफ़ेद पेट वाला पेंगोलिन, विशाल ग्राउंड पेंगोलिन और टेमनिक ग्राउंड पेंगोलिन आता है। और एशिया में पाई जाने वाली चार प्रजातियों के अंतर्गत आता है भारतीय पेंगोलिन, फिलीपीन पेंगोलिन, सुंडा पेंगोलिन और चीनी पेंगोलिन आता है। तो ये टोटल चार चार तरह की प्रजातियां पाई जाती हैं। अब नेक्स्ट टॉपिक आता है हुलाक गिबन के बारे में। हुलाक गिबन जो है वह एक वैश्विक कार्यक्रम में भारत का एकमात्र कपी हुलाक को संरक्षण स्थिति के संदर्भ में एक चिंता व्यक्त की गई है, इसके कारण ये सुर्खियों में रहा है। इसे आयुषियन के स्थिति में देखा जाए तो जो इसमें पश्चिमी हुलाक गिबन होते हैं उन्हें इंडेंजर्ड स्पीसीज के अंतर्गत रखा गया है और पूर्वी हुलाक गिबन को वल्नरेबल स्पीसीज के अंतर्गत रखा गया। और वन्यजीव संरक्षण अधिनियम की अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के अनुसूची एक में और साइट्स के परिशिष्ट एक में रखा गया। इनकी स्पेशलिटी को देखा जाए तो यह सभी कपी में सबसे छोटे और तेज होते हैं और जो आमतौर पर नदियों के पास में रहते हैं। ये सर्वाहारी रहते हैं जो कि कीड़े मकोड़े खाकर, पत्ते खाकर जीवित रहते हैं और ये दक्षिण पूर्वी भाग में उष्णकटिबंधीय उपोष्णकटिबंधीय वनों में प्राप्त होती है और पृथ्वी पर पाई जाने वाली टोटल 20 प्रजातियों में से एक प्रजाति है एक जो कि भारत के पूर्वोत्तर क्षेत्र में पाई जाती है। नेक्स्ट आता है कि नामदफा फ्लाइंग स्क्विरल या विश्वामोयोप्टरस विश्वासी, जो कि एक गिलहरी है जो बयालीस साल के बाद देखी गई है। कहाँ पर देखी गई है? अरुणाचल प्रदेश में नामदफा टाइगर रिजर्व में इसे पहली बार बयालीस साल बाद देखा गया। इसे आयुषेन की क्रिटिकली इंडेंजर्ड श्रेणी में रखा गया है और वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर की अनुसूची एक के अंतर्गत आता है। इसकी विशेषताओं को देखा जाए तो यह एक रात्रिचर जीव होता है जो कि पूर्वोत्तर भारत की स्थानिक स्तनपायी है और इसके अवैध शिकार और पर्यावास को नुकसान को लेकर इसमें खतरा रहता है। और ये सूक्ष्म पर्णपाती पर्वतीय वनों में मिलती है जो कि विशेष रूप से ऐसे वनों में धाराओं के किनारे पर वृक्षों को देखा जाता है। अब आता है एशियाई जंगली गधा, जो कि कर्नाटक के शिवमोगा जिले में एशियाई जंगली गधे को देखा गया, कुत्ते को देखा गया। इस स्थान पर देखा जाने वाला एक दुर्लभ घटक है जिसके अंतर्गत आता है कि यह आयुषियन की इंडेंजर्ड स्पीसीज के अंतर्गत आता है। फिर आता है वन्यजीव संरक्षण अधिनियम के उन्नीस सौ बहत्तर की अनुसूची एक में और साइट्स के परिशिष्ट सेकंड के अंतर्गत आता है। इसकी विशेषताओं को देखा जाए तो ढोल वन पारिस्थितिकी तंत्र में शीर्ष शिकारियों में शामिल है। यह डॉग फैमिली का एक मांसाहारी जीव है। यह डॉग फैमिली एक मांसाहारी जीव होता है जो कि मध्य, दक्षिण और दक्षिण पूर्वी एशिया में पाया जाता है। इनकी अधिकतर आबादी जो है भारत, नेपाल, भूटान, थाईलैंड में पाई जाती है और इनकी जो खतरा है इनको पर्यावास को नुकसान और शिकार के लिए जीवों में कमी और प्रतिरोध के कारण इनकी हत्या हो रही है।
आपने सभी इतनी स्पीसीज पढ़ी हैं तो उनमें से एक मेजर डिफरेंसेस देखा होगा, मतलब सिमिलरिटी देखी होगी कि इनके जो पर्यावास, मतलब पर्यावास को नुकसान और शिकार के लिए जीवों का ए, कमी होना, ये दो फैक्टर जो है वो हर एक में मिलेंगे। और फिर अगर किसी स्थान की जो स्पेशलिटी है तो उसके साथ उसका वो फैक्टर जुड़ जाएगा। तो ये जो दो फैक्टर हैं वो हमेशा ज़्यादातर दिखते हैं। तो जब आप क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं तो इस तरीके की स्थिति आती है तो आप इस तरीके का आंसर उसमें दे सकते हैं कि पर्यावास को नुकसान होता है, शिकार के लिए जीवों की कमी होती है। तो ज़्यादातर में तो आप देखते होंगे तो कुछ ही होंगे जिनकी अलग जैसे स्थानीयता के आधार पर जो उनकी एक विशेषता जुड़ जाती है वो उसके साथ रहती है, लेकिन एक दो जो मेजर फैक्टर होते हैं वो सिमिलर होते हैं। और आयुषीएन में आपकी ये अलग अलग कैटेगरी बताई गई है। अलग अलग कैटेगरी के संदर्भ में आपने देखा होगा तो ज़्यादातर इंडेंजर्ड है या फिर क्रिटिकली इंडेंजर्ड है ज़्यादातर स्थितियों में। और वन्यजीव संरक्षण अधिनियम की भी सूची एक ही में ज़्यादातर आती है और साइट्स के परिशिष्ट एक या दो में हो सकती हैं। तो इसमें जब याद करोगे तो ज़्यादा इसमें वो नहीं है कि आप बहुत ज़्यादा टिपिकल लेके याद करें, तो इसको एक इजी फॉर्म में भी याद कर सकते हैं कि अगर वो इसमें आती है तो इस तरीके से, तो आप एक तरीके से इसको इस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। मतलब सॉल्व करना ही हुआ, क्योंकि अगर आप किसी चीज़ को पढ़ रहे हैं तो एक माइंड में कैलकुलेशन बिठा के उसको याद करना चाहिए कि अरे इस तरीके से इसको याद किया, ये यहाँ पर पाई जाती है तो इस तरीके की वहाँ पर जैसे कोई प्रजाति के संदर्भ में पढ़ाया तो ये आपका कर्नाटक में पाई जाती है तो वहाँ का क्लाइमेट किस तरीके का होता है या फिर वहाँ क्या रहता है, या फिर हिमालयी क्षेत्र में है तो वहाँ के किस तरीके का क्लाइमेट है तो वहाँ उनकी जो प्रजाति है तो उनको किस चीज़ से संरक्षण करने की आवश्यकता होगी। तो इन इनमें जो डिफरेंसेस होता है तो इनको आपको एक देख लेना है, क्योंकि आपने ज्योग्राफी तो पढ़ा ही हुआ है, आप जब आईएएस का एग्ज़ाम दे रहे हैं तो आपने प्रत्येक सब्जेक्ट को तो पढ़ा ही हुआ है, तो आपको ये भी पता होगा कि भारत के किस किस क्षेत्र में किस तरीके की जलवायु पाई जाती है। जलवायु के अकॉर्डिंग आपकी प्रजाति निवास करती है कि प्रजाति जिस तरीके की जलवायु होगी तो वैसा ही प्रजाति वहाँ पर सर्वाइव करती है। तो उसके संदर्भ में आपको एक बार, क्योंकि आपने ये देख लिया, लेकिन जब उस टाइम पे जब एग्ज़ाम होता है तो एग्ज़ाम प्रेशर में काफ़ी क्वेश्चन गलत होने की पॉसिबिलिटी भी ज़्यादा होती है। तो आप याद कर लेते हैं इजीली तो उससे कोई वो तो बेहतर ही ऑप्शन है, लेकिन अगर आपको याद करने में डिफ़िकल्टी हो रही है तो आप इस तरीके से एक कैलकुलेशन माइंड में बिठा सकते हैं। चलिए तो अब आता है कि एटनबरो एकिडना जागलोसस एटनबोराई के बारे में। यह जो है यह इंडोनेशिया के दुर्लभ एटनबरो एकिडना को फिर से खोजा गया है, जो कि एक प्रजाति है जो प्रसिद्ध ब्रिटिशवाद प्रकृतिवादी डेविड एटनबरो के नाम पर इसका नाम रखा गया। इससे पहले इस प्रजाति को आखिरी बार 1961 में देखा गया था। इसे आयुषियन की क्रिटिकल इंडेंजर्ड स्थिति में रखा गया है। इसमें जो विशेषताओं को देखा जाए तो एकिडना की चार प्रजातियां पाई जाती हैं, जिनमें से तीन की चोंच लंबी होती है। एटनबरो एकिडना, वेस्टर्न एकिडना को क्रिटिकली इंडेंजर्ड माना जाता है।
एकिडना जो होता है वह निशाचर और शर्मीले होते हैं। वे मोनोट्रेम के सदस्य होते हैं। मोनोट्रेम्स अंडा देने वाला एक स्तनधारी होता है जो कि एकमात्र सदस्य डक बिक जो कि बतख जैसी चोंच वाला प्लेटिपस है और ये दांत रहित चोंच से आहार ग्रहण करते हैं। और एकिडना की जो अन्य प्रजाति है वह ऑस्ट्रेलिया यानी कि तस्मानिया सहित और न्यूगिनी में पाई जाती है। अब आता है एम्परर पेंगुइन के बारे में। एम्परर पेंगुइन को हाल ही में अध्ययन के अनुसार एम्परर पेंगुइन को इस नदी के अंत में आंशिक रूप से विलुप्त हो जाने का अनुमान लगाया गया। यह अर्ध विलुप्त होने वाली या क्वासी एक्सटेंशन की सीमा यह दर्शाती है कि एक आबादी विलुप्त होने पर कगार पर भले उसके अभी भी जीवित सदस्य हों। इसे आयुसीएन की नियर थ्रेटेंड श्रेणी के अंतर्गत रखा जाता है और इनको जो पर्यावास है वह अंटार्कटिका द्वीप समूह है। यहाँ पर पक्षी उड़ने में असमर्थ होती है और यह पेंगुइन की अठारह प्रजातियों में सबसे बड़ी प्रजाति आती है। ये मांसाहारी होती हैं और इस समूह में रहती हैं जिन्हें कॉलोनी कहा जाता है। और नए पेंगुलिन जो होते हैं जो विशेष रूप से अनुकूलित ब्रूड पाउच जो कि पैंसठ से पचहत्तर दिनों की अवधि में तक अंडे को सेते हैं। अब आता है मिथुन। मिथुन के बारे में। मिथुन को हाल ही में भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण ने मिथुन बॉस फ्रंटिसिस को खाद्य पशु के रूप में माना जाए। खाद्य पशु ऐसे जानवर होते हैं जिन्हें खाद्य उत्पादन या मांस के लिए पाला जाता है, तो मिथुन को इस श्रेणी में रखा गया। आपको बता दें कि ये जो मिथुन है वह अरुणाचल प्रदेश और नागालैंड का राजकीय पशु भी है। इसे साइट्स के परिशिष्ट एक के अंतर्गत रखा जाता है और यह बोविडे कुल की जुगाली करने वाला जानवर है जो कि गौर या भारतीय बाइसन जैसा दिखता है, लेकिन उसकी तुलना में छोटा आकार होता है। इनका पर्यावास जो है 300 से 3000 मीटर की ऊंचाई पर पाया जाता है, जो भारत, जो बांग्लादेश, म्यांमार, चीन के साथ सर्वाधिक आबादी भारत में भी पाई जाती है। भारत में कहाँ कहाँ? अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम में, जो कि नागालैंड और मणिपुर का राजकीय पशु भी है। और मिथुन का आईसीएआर ने राष्ट्रीय अनुसंधान केंद्र नागालैंड में स्थापित किया हुआ है। अब आती है पक्षी प्रजातियों के बारे में। पक्षी प्रजातियों के संदर्भ में सबसे पहले आती है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, जिन्हें सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार को ग्रेट इंडियन बस्टर्ड को बचाने के लिए एक योजना बनाने का निर्देश दिया हुआ है। इसे क्रिटिकली इंडेंजर्ड श्रेणी में रखा गया है। यह वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर की अनुसूची एक के अंतर्गत है और साइट्स के परिशिष्ट एक के अंतर्गत आता है। यह प्रजाति पुनर्प्राप्ति कार्यक्रम के तहत शामिल बाईस प्रजातियों की सूची में यह शामिल है। यह भारतीय उपमहाद्वीप की स्थानिक प्रजाति होती है जो कि सर्वाहारी पक्षी है। इसे भारत में पाए जाने वाले बस्टर्ड प्रजातियों में आती है great Indian bustard, lesser florican और बंगाल फ्लोरिकन आती है। और मध्य प्रदेश में सोन चिड़िया, राजस्थान में गोडवाना और महाराष्ट्र के मलधोक कहा जाता है। तो कहाँ कहाँ किस स्थान पर क्या क्या इनका नाम दिया गया है? मध्य प्रदेश में सोन चिड़िया, राजस्थान में गोडावन और महाराष्ट्र में मलधोक इसका नाम दिया गया।
जीआईबी या ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के समक्ष खतरे आते हैं, वही पर्यावास को नुकसान। इनमें ज़्यादातर होता है हाई टेंशन बिजली के तारों के कारण टकराव होता है, जिसके कारण इनकी मृत्यु होती है। इसे मुख्य रूप से राजस्थान, गुजरात, आंध्र प्रदेश के कुछ इलाकों में पाए जाते हैं और इनके संरक्षण के उपाय में देखा जाए तो यह जनन केंद्रों की स्थापना कर इनके संरक्षण हेतु वैसे उपलब्ध कराया जाता है। अब आता है वेस्टर्न ट्रेगोपेन, जो कि ट्रेगोपेन मेलानोसेफालस है। यह हिमाचल प्रदेश की सराहना फिशेंट्री ने में वेस्टर्न ट्रेगोफेन की आबादी को क्रमिक रूप से वृद्धि देखी गई है। इसे आयुषियन की वल्नरेबल श्रेणी के अंतर्गत रखा गया है। वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर की अनुसूची एक में और साइट्स के परिशिष्ट एक के अंतर्गत आती है। इनकी विशेषताओं को देखा जाए तो यह प्रजनन काल, जो कि इनका अप्रैल से जून में इनका प्रजनन काल होता है। इस दौरान ये पक्षी समशीतोष्ण शंकुधारी पर्णपाती वनों में निवास करते हैं और ये पक्षी सामान्यतः पत्तियों या परोह या बीजों को खाता है, लेकिन कीड़ों या अकशेरुकी जीवों का भी भक्षण करते हैं। यह इनका हिमाचल प्रदेश का यह राजकीय पक्षी भी है। अब आता है डोडो। डोडो जो कि रेफस कुकुटेलेटस है। डोडो जो है वह आनुवांशिकी विद और संरक्षणवादी सत्रहवीं सदी के अंत में विलुप्त हो चुके पक्षी की दुनिया से वापस लाने के लिए प्रयास किया जा रहा है। इसे आयुषियन की ई एक्स श्रेणी के अंतर्गत रखा गया है। यह पक्षी उड़ने में सक्षम नहीं होता है, लेकिन डोडो कबूतर की फैमिली से संबंधित पक्षी होता है, क्योंकि डोडो का जो निकटतम जीवित संबंधी है वह निकोबार कबूतर है। डोडो की विलुप्ति का कारण है कि वनों की का व्यापक कटाई होना, शिकार होना, डच लोगों द्वारा इस द्वीप पर लाए गए जीवों द्वारा डोडो के घोंसलों को नष्ट कर दिया जाना और यह अभी प्रेजेंट में मॉरिशस द्वीप की एक स्थानिक प्रजाति थी, इसके संदर्भ में आता है। अब आता है नेक्स्ट मैंग्रोव पिट्टा पक्षी या पिट्टा मेगा रिंचा के बारे में। यह उड़ीसा के मैंग्रोव पिट्टा पक्षियों की पहली गणना की गई है। इस दौरान एक सौ उन्यासी पक्षियों को देखा गया। यह इसके संरक्षण की स्थिति को देखा जाए तो यह नियर थ्रेटेंड श्रेणी के अंतर्गत आते हैं, जो कि वन्यजीव संरक्षण की अनुसूची सेकंड के अंतर्गत आते हैं। यह एक एकांत प्रिय पक्षी होते हैं और इनकी जो लंबाई होती है वह सत्रह से उन्नीस सेंटीमीटर और इनका जो वजन होता है पैंतालीस से पैंसठ ग्राम होता है और यह कीड़े एवं अन्य छोटे आकर्षक जंतुओं को खाता है और इनके स्थल पर आहार खोजने के लिए जाना जाता है और ये जीव भोजन की तलाश में दूर की तरह यात्रा करते हैं। यह भारत के पूर्वी भाग में पाए जाते हैं और इसके अतिरिक्त यह म्यांमार, बांग्लादेश, मलेशिया, सिंगापुर आदि देशों में भी पाए जाते हैं।
अब नेक्स्ट आता है पेडेड स्टॉर्क या माइक्रेटेरिया ल्यूकोसेफला। इसे हाल ही में पेडेड स्टॉर्क के सबसे बड़े झुंडों में से एक आंध्र प्रदेश में देखा गया है। यह आयुष्यन की नियर थ्रेटेंड श्रेणी में आती है और इसे वन्यजीव संरक्षण अधिनियम के अनुसूची दो के अंतर्गत शामिल किया गया। यह जो है यह सिकोनिडी कुल से संबंधित पक्षी है। प्रजनन काल में उत्तर भारत के जुलाई से अक्टूबर और दक्षिण भारत में नवंबर से मार्च तक यह रहता है। इनकी चोंच नीचे की ओर घुमावदार सिरे के साथ लंबी, भारी और पीली रहती है और सिर पर फर नहीं होते हैं तथा सिर पर रंग लाल एवं नारंगी होता है, जो कि ताजे जल की आर्द्रभूमि और कभी-कभी तटीय क्षेत्रों में पाई जाती हैं, जो मुख्यतः Pakistan, Bharat, Sri Lanka, Myanmar, Malaysia, Thailand और वियतनाम में पाए जाते हैं। अब आती है जलीय पक्षी। जलीय पक्षी के संदर्भ में आता है कि घोल या ब्लैक स्पॉटेड क्रोकर, जो कि गुजरात में घोल प्रजाति की मछली को स्टेट फिश घोषित किया गया। इसकी घोषणा ग्लोबल फिशरीज कॉन्फ्रेंस इंडिया 2023 में की गई है और इसकी विशेषताओं को देखा जाए तो यह औषधियों के उपयोग और व्यावसायिक महत्व अधिक होने के कारण इस मछली को सोइप ब्लेंडर की कीमत बहुत अधिक होती है और इसका निर्यात दक्षिण पूर्व एशिया के देशों विशेषकर हांगकांग, सिंगापुर, मलेशिया में किया जाता है। आइजिंगलास को तैयार करने में कोलेजन का एक रूप होता है जिसका उपयोग मुख्य रूप से वाइन एवं बियर को साफ करने के लिए किया जाता है और ऐसा माना जाता है कि यह यूरिनरी विकार से पीड़ित रोगियों की रक्तस्राव को रोकती है और सौंदर्य प्रसाधन में भी इसका तैयार किया जाता है। गोल प्रजाति हिंद महासागर में प्रशांत की खा फारस की खाड़ी से प्रशांत महासागर तक बड़े पैमाने तक पाई जाती है। अब आते हैं सरीसृप, कीट, उभयचर आदि के बारे में, जिसमें आता है घड़ियाल, जिसे गेबियलिस या गैंगेटिकस कहा जाता है। यह उड़ीसा की महानदी में सतकोशिया गार्ज के पास 35 नवजात घड़ियाल देखे गए। यह घड़ियाल मगरमच्छ की एक प्रजाति होती है जो कि क्रिटिकली इंडेंजर्ड श्रेणी में रखी जाती है। और वन्यजीव संरक्षण अधिनियम की अनुसूची एक के अंतर्गत होती है और साइट्स के परिशिष्ट एक के अंतर्गत आती है। घड़ियाल की खास विशेषताएं देखा जाए तो उनकी स्नाउट जो कि मगरमच्छों में सबसे पतला और लंबा होता है। यह अगर मगरमच्छों के विपरीत घड़ियाल गर्म रुधिर वाली प्रजातियों को खाते हैं तो यहाँ सबसे बड़े घड़ियाल जो होते हैं वह वयस्क मछली ही खाते हैं, तो इनकी ये स्पेशलिटी होती है। अब आता है रेड सैंड बोआ के बारे में, जो कि wild life conservation society India की एक रिपोर्ट में रेड सैंड बोआ के अवैध व्यापार पर प्रकाश डालता है। यह नियर थ्रेटेंड श्रेणी के अंतर्गत आता है। इसे वन्य जीव संरक्षण अधिनियम के अनुसूची एक के अंतर्गत है और साइट्स के परिशिष्ट दो के अंतर्गत आता है। यह गैर विषैला और ओवोवाइविपरस, जिन्हें आंतरिक निषेचन होता है, वो सांप है, जो कि दो सिर वाला सांप कहा जाता है और इनकी गोल पूंछ के कारण पीछे का भाग भी सिर जैसा दिखाई देता है और इनका उपयोग कुछ दवाइयाँ, सौंदर्य प्रसाधन और काले जादू में किया जाता है और अंतर्राष्ट्रीय बाजार में इसकी मांग है। इसे भारत, पाकिस्तान और ईरान में यह पाया जाता है। नेक्स्ट आता है डांसिंग फ्रॉग के बारे में। डांसिंग फ्रॉग जो है आयुसीएन के दूसरे उभयचर आकलन के अनुसार इसे पश्चिमी घाट के डांसिंग फ्रॉग सर्वाधिक संकटग्रस्त उभयचर प्रजातियों में से एक है। इसे नीलगिरी डांसिंग फ्रॉग या vulnerable white cheeked dancing frog या इंडेंजर्ड श्रेणी में रखा जाता है। इसका नाम डांसिंग फ्रॉग इसलिए रखा गया है क्योंकि ये फुट फ्लैंगिंग करते हैं और इनके नर मेढक अपने पिछले पैरों को एक एक करके फैलाते हैं और नृत्य की मुद्रा में अपनी जालनुमा पैर की उंगलियों को तेज गति से हवा में लहराती हैं। इस प्रजाति की आक्रामक प्रजातियों व जैव भूमि उपयोग परिवर्तन और चरम मौसम आदि के कारण खतरा है और ये पश्चिमी घाट की स्थानिक प्रजाति होती है। अब आता है पीले रंग के पेट वाला समुद्री सांप। हाल ही में बंगाल की खाड़ी में पीले रंग के पेट वाला एक समुद्री सांप देखा गया। यह समुद्री सांप एक अत्यधिक विषैली प्रजाति होती है जो आमतौर पर अरब सागर में पाई जाती है। इसे आयुसीएन की एल सी स्थिति में रखा गया। इनके शरीर में दो रंगों का विशिष्ट पैटर्न होता है, जहाँ पर नीचे पेट के पीला रंग और ऊपर पीठ पर भूरा रंग होता है और इनका ये ज़्यादातर हिंद और प्रशांत महासागर के उष्णकटिबंधीय भागों में पाए जाते हैं। अब आती है पादप प्रजाति, जिसमें आता है गुच्छी मशरूम। यह जो है मौसम के अप्रत्याशित पैटर्न और बसंत की जल्द शुरुआत में गुच्छी मशरूम संग्रह करने वाले के समक्ष संकट पैदा कर दिया। यह गुच्छी मशरूम में मोरेल मशरूम के नाम से जाना जाता है, जो दुनिया के सबसे महंगे फंगस में से एक है। यह सड़ती हुई लट्ठे के लकड़ी के लट्ठों में गुच्छों में उगता है। यह बसंत ऋतु में कुछ सप्ताह तक ही प्राप्त होता है। गुच्छी मशरूम की खेती व्यावसायिक रूप से नहीं की जाती, बल्कि यह बार बार अलग अलग स्थानों पर उगता है, जो कि हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और जम्मू कश्मीर में पाया जाता है। अब आता है बाओबाब, जो कि हाल ही में वन विभाग ने बाओबाब वृक्षों की व्यावसायिक उपयोग के लिए काटने की अनुमति दी है। भील जनजाति वन विभाग के इस निर्णय का विरोध कर रही है, जिसे आयुसीएन की लीस्ट कंसर्न जनजाति लिस्ट में रखा गया। यह बाओबाब एडेनसोनिया कुल से संबंधित है, जो कि अफ्रीका में मुख्य रूप से मेडागास्कर और ऑस्ट्रेलिया की एक स्थानिक जाति होती है और ये विशेष रूप से फूलों का परागण चमगादड़ चमगादड़ और बुश बेबी द्वारा किया जाता है। जेंटियाना कुरु, जेंटियाना कुरु जो है उत्तराखंड वन विभाग ने इसे सफलतापूर्वक इस पौधे को विलुप्त होने से बचा लिया। इनकी विशेषताओं को देखा जाए तो यह एक बारहमासी औषधीय पौधा होता है, जिसके पुष्प गहरे नीले रंग के होते हैं और इसके आधार पर इन पर हल्के हरे और सफ़ेद रंग के धब्बे होते हैं और इसे हिमालयन जेंटियन या ट्रेमेन के नाम से जाना जाता है।
नेक्स्ट आता है नई खोजी गई प्रजातियां जैसे इम्पेशंस करूपसामी, जो कि भारतीय वनस्पति सर्वेक्षण के वैज्ञानिकों ने नई पादप प्रजाति इम्पेशंस करूपसामी की खोज की है। इसकी खोज तमिलनाडु के कलक्कड़ मुंडनथुरई टाइगर रिजर्व में की गई है। अब आता है नेक्स्ट लिसियोनोटस नामचूमी, जो कि एक अधिपादप की प्रजाति है और इसकी खोज भारतीय वनस्पति सर्वेक्षण के वैज्ञानिकों के द्वारा की गई है। नेक्स्ट आता है करक्यूमा काकचिंगेजे, जो कि शोधकर्ताओं ने मणिपुर के फूल वाले पौधे की एक नई प्रजाति की खोज की हुई। साई रेटोडेक्टाइम बेरेंगटेंसिस, जो कि गेगो की एक नई प्रजाति है और इसकी खोज मिजोरम के बेरेंगटे शहर में की गई है। इसका कारण इसका नाम बेरेंगटे शहर पर रखा गया। नोआ दिहिंग म्यूजिकल फ्रॉम, जो कि भारतीय वन्य संस्थान ने जो ने अरुणाचल प्रदेश के नाम दफा कमलांग भूक्षेत्र में म्यूजिकल फ्रॉग की एक नई प्रजाति खोजी हुई है। बेटिकल लिपेस कलामी, जो कि समुद्री टोर्डी ग्रेड की एक नई प्रजाति है, जिसे पूर्व राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम के नाम पर रखा गया। नेक्स्ट आता है आर्माग्रेडन रिटेल, जो कि पश्चिमी घाट में एक नई प्रजाति है और इसका जो नाम है इसे इकोलॉजिकल आर्मग्रेडन की अवधारणा का इससे सीधा संबंध होता है। बदिस लीमाकुमी, जो कि नागालैंड की मिलक नदी से ताजे जल की एक छोटी मछली खोजी गई है। टेरीगोरोटिला इंटरमेडिका, जो कि भारतीय प्राणी सर्वेक्षण के वैज्ञानिकों ने पश्चिम बंगाल में समुद्री मछली की एक नई प्रजाति खोजी हुई है। अब आता है हमारा नेक्स्ट टॉपिक वन के बारे में। वन के संदर्भ में सबसे पहले पढ़ते हैं इको सेंसिटिव जोन के बारे में। इको सेंसिटिव जोन जो है, हाल ही में केंद्रीय पर्यावरण और वन जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने डाचीग्राम राष्ट्रीय उद्यान और थजवास वालटॉल और ओबेरा अरु वन्यजीव अभ्यारण्य के लिए ईएसजी का मसौदा तैयार किया हुआ है। चलिए तो जानते हैं कि ईएसजी का मसौदा क्यों तैयार किया गया और ईएसजी के बारे में। ईएसजी जो है वह एक संरक्षित क्षेत्रों के लिए एक शॉक ऑब्जर्वर के रूप में बनाया जाता है। शॉक ऑब्जर्वर के तौर पर बनाया जाता है, जो कि राष्ट्रीय वन्य जीव कार्य योजना 2002 से 2016 के बीच में इसके निर्धारण का प्रावधान किया गया, जो कि पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 के तहत अधिसूचित है। राष्ट्रीय वन्यजीव कार्य योजना 2002 से 2016 के अनुसार इसमें राष्ट्रीय उद्यानों और वन्य जीव अभ्यारण्यों की सीमाओं में 10 किलोमीटर के भीतर की भूमि को ईएसजी में अधिसूचित किया गया और दो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा आदेश दिया गया था कि संरक्षित वन, राष्ट्रीय उद्यान, वन्यजीव अभ्यारण्य के चारों ओर से एक किलोमीटर का क्षेत्र जो होगा वह ईएसजी के अंतर्गत आएगा। तो इसके संदर्भ में आता है। चलिए तो जान लेते हैं कि ईएसजी के भीतर जो गतिविधियां होती हैं उनके बारे में। पहली आती है प्रतिबंधित गतिविधियां।
ईएसजी के भीतर वाणिज्यिक खनन, आरा मिलों की स्थापना, प्रदूषणकारी उद्योग और बृहद जल विद्युत परियोजनाएं आदि होती हैं। विनियमित के अंतर्गत आती है वृक्षों की कटाई, कृषि प्रणाली में व्यापक परिवर्तन, भूजल संचयन एवं होटलों में रिसोर्ट की स्थापना सहित प्राकृतिक जल संसाधनों की व्यावसायिक उपयोग आदि आता है। और स्वीकृत के संदर्भ में इसमें स्थानीय समुदायों द्वारा की जा रही कृषि और बागवानी पद्धतियाँ, वर्षा जल संचयन, नवीनीकरण ऊर्जा स्रोत के उपयोग आदि इसके अंतर्गत आते हैं। तो इसकी ये प्रमुख गतिविधियाँ होती हैं। अब आता है कि डाचीग्राम राष्ट्रीय उद्यान के बारे में और इसकी भौगोलिक स्थिति को देखते हैं। डाचीग्राम राष्ट्रीय उद्यान जो है वह आपके जम्मू कश्मीर में हिमालय की जबरवान पर्वत श्रृंखला में स्थित है। यह ढल झील डल झील के क्षेत्र में आधे भाग पर फैला हुआ है और मार्शल झील से निकलने वाला डाचीग्राम नाला इसके आकर मिल जाता है। इसके प्राणी जात या जीव जंतु को देखा जाए तो यहाँ पर हंगुल या कश्मीरी बारहसिंघा मिलता है, सबसे सर्वाधिक ये मिलता है। फिर आता है हिमालयी भूरा भालू, भारतीय तेंदुआ, हिमालयी ग्रे लंगूर, पीली गर्दन वाला मेल्टन यहाँ पाया जाता है। वनस्पति जात में देखा जाए तो यहाँ पर पाई जाने वाली वनस्पतियों को हिमालयी नमशीतोष्ण वन कहा जाता है, शामिल होती है तो इसके अंतर्गत ये आता है। अब आता है केंद्रीय अधिकार प्राप्त समिति के बारे में कि वन पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के तहत शक्ति का प्रयोग करते हुए नई सीईसी मतलब कि केंद्रीय अधिकार प्राप्त समिति का गठन किया है। यह समिति जो है वह पर्यावरणीय मुद्दों के काम को देखेगी। चलिए तो सबसे पहले जान लेते हैं कि सीईसी होता क्या है और इसका गठन आखिर क्यों किया गया। सीईसी जो है वह स्थानीय सांविधिक निकाय है जो कि एक नई समिति 2002 के गठित एक पुरानी तदर्थ सीईसी का स्थान लेगी और सीईसी का गठन टी एन गोदावर्मन बनाम भारत संघवाद के नए सुप्रीम कोर्ट के कार्यान्वयन की निगरानी के लिए यह कहा गया था। इस समिति की संरचना को देखा जाए तो इसमें एक अध्यक्ष और तीन विशेषज्ञ सदस्यों को तीन वर्ष की अवधि के लिए चुना जाता है और साठ वर्ष की आयु होने तक इसे एक बार बढ़ाया जा सकता है, इसके अंतर्गत आता है। अब आता है इसके अंतर्गत कि यह इसका जो क्षेत्राधिकार है वह संपूर्ण भारत में है और इसमें राज्य की असहमति के संदर्भ में देखा जाए तो यदि कोई राज्य सीईसी की सिफारिश से असहमत है तो इसे केंद्र को भेजा जाएगा और इस संबंध में केंद्र का निर्णय अंतिम होगा और जो कि बाध्यकारी होगा। और इसके कार्य को देखा जाए तो इसमें सुप्रीम कोर्ट के आदेशों के कार्यान्वयन की निगरानी करना, गैर अनुपालन की रिपोर्ट केंद्र के समक्ष प्रस्तुत करना और किसी भी पीड़ित व्यक्ति द्वारा किए गए किसी भी आवेदन का निपटान करना होता है। United National Forum on Forest के बारे में भारत ने उत्तराखंड के देहरादून में United National Forum on Forest एक हिस्से में के रूप में कंट्री लैंड इनिशिएटिव कार्यक्रम की मेजबानी की है। यह जो है यह दो विषयों पर ध्यान केंद्रित करता है। पहला तो आता है वनाग्नि एवं वन प्रमाणीकरण, दूसरा आता है संधारणीय वन प्रबंधन।
इसका मुख्य कार्य होता है कि यह United National Forum on Forest के सत्रों में संधारणीय वन प्रबंधन और वनों के लिए संयुक्त राष्ट्र राजनीतिक योजना को लागू करने से संबंधित होता है। इसमें छह वैश्विक लक्ष्यों और 26 उपलक्ष्यों का एक ही सेट होता है, जिसे 2017 से 2030 के संदर्भ में संयुक्त राष्ट्र महासभा ने इसे अपनाया था। अब आता है संधारणीय वन प्रबंधन के बारे में। संधारणीय वन प्रबंधन जो है वह वनों से वस्तुओं एवं सेवाओं की आपूर्ति इस प्रकार से हो कि वह वर्तमान और भविष्य दोनों की पूर्ति करें। और यूनाइटेड नेशन फॉरेस्ट इंस्ट्रूमेंट स्वैच्छिक प्रमाण प्रणालियों की पारदर्शी तरीके से अन्य उपयुक्त तरीकों के माध्यम से एस एफ एम को प्रोत्साहित करता है। एस एफ एम के सात घटक को देखा जाए तो इसमें पहला आता है वन संसाधनों का विस्तार, दूसरा आता है जैव विविधता का संरक्षण, तीसरा वन समृद्धि और संजीवता, चौथा वन संसाधनों एवं उत्पादक कार्य, पांचवा वन संसाधनों के संरक्षणात्मक कार्य, आठवां सामाजिक, छठा सामाजिक आर्थिक कार्य और सातवां आता है कानूनी, नीतिगत और संस्थागत फ्रेमवर्क आता है। अब आता है United Nation Forum on Forest के बारे में कि संयुक्त राष्ट्र ने आर्थिक और सामाजिक परिषद ने 2000 में यू एन एफ सी सी की स्थापना की हुई है। इसे एक सहायक निकाय के रूप में किया गया है। यह सभी प्रकार के वनों के प्रबंधन, संरक्षण और संधारणीय विकास को बढ़ावा देता है और इसके सदस्यों के अंतर्गत भारत सहित संयुक्त राष्ट्र के सभी सदस्य और विशेष एजेंसियां इसके अंतर्गत इसके सदस्य हैं। भारतीय वन और लकड़ी प्रमाणन योजना के बारे में पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने भारतीय वन और लकड़ी प्रमाणन योजना शुरू की हुई है। यह योजना जो है भारत की राष्ट्रीय वन प्रमाणन योजना है, जो देश में सतत वन प्रबंधन को बढ़ावा देने तथा वनों के बाहर पेड़ों के सतत प्रबंधन को प्रोत्साहित करना होता है। यह योजना स्वैच्छिक थर्ड पार्टी का प्रावधान करता है। यह योजना इमारती और गैर इमारती वन उत्पादों के लिए लागू की गई है। इसमें तीन प्रकार के प्रमाणन आते हैं। पहला वन प्रबंधन प्रमाणन, दूसरा वन क्षेत्र के बाहर पेड़ों का प्रबंधन प्रमाणन और चेन ऑफ कस्टडी प्रमाणन आता है, इसके अंतर्गत आता है। अब आती है राष्ट्रीय कार्य योजना संहिता 2023 के बारे में, जो कि नए वनों के वैज्ञानिक प्रबंधन और इस पर नए दृष्टिकोण को विकसित करने के लिए जारी की गई थी और इसमें पहली बार इसे दो हज़ार चौदह चार में लाया गया और 2014 में इसमें संशोधन किए गए। अब आता है वनों से संबंधित अन्य सुर्खियों के बारे में, जिसमें सुर्खियां और विवरण दिए गए हैं। पहला आता है इंटरनेशनल ट्रॉपिकल टिम्बर ऑर्गेनाइजेशन, जो यह ऑर्गेनाइजेशन है इसका यह उनहत्तरवां उनसठवां सत्र है। इसकी उत्पत्ति की स्थापना देखा जाए तो ये इंटरनेशनल ट्रॉपिकल टिम्बर एग्रीमेंट उन्नीस सौ तिरासी के तहत की गई थी, जो कि एक अंतर सरकारी संगठन है। इसका मुख्यालय योकोहामा जापान में है और यह उष्णकटिबंधीय वनों के संधारणीय प्रबंधन और संरक्षण को बढ़ावा देता है। इसमें यूरोपीय संघ सहित छिहत्तर सदस्य शामिल हैं, जिसमें उत्पादक श्रेणी वाला सदस्य आता है। अब आता है प्रमाणित प्रतिकूलित प्रतिपूरक वनीकरण के बारे में, जो कि कोयला मंत्रालय के द्वारा खनन के बाद बहाल की गई पाँच सौ उन्यासी हेक्टेयर भूमि को ए सी ए कार्यक्रम के लाने की बात करता है। यह वन संरक्षण नियम के तहत लाया गया है, जिसमें वन भूमि के गैर वन कार्यों के लिए इस्तेमाल हेतु स्वीकृति हासिल करने के लिए पहले से ही क्षतिपूर्ति वनीकरण का उपयोग किया गया है। यह लोगों और सरकारी संस्थाओं की प्रतिभूमि और वनीकरण कर सकते हैं, साथ ही उस भूमि में ऐसे प्रोजेक्ट डेवलपर्स को बेच सकते हैं जिन्हें क्षतिपूर्ति के वनीकरण करने संबंधी लक्ष्यों को पूरा करने की आवश्यकता होती है। अब आता है ग्लोबल फॉरेस्ट वॉच के बारे में, जो कि वर्ल्ड रिसोर्स इंस्टीट्यूट और मेरीलैंड विश्वविद्यालय ने ग्लोबल फॉरेस्ट वॉच प्लेटफॉर्म वैश्विक समीक्षा अपडेट को जारी किया। यह फॉरेस्ट फ्रंटियर इनिशिएटिव के हिस्से को उन्नीस सौ संतानवे में ग्लोबल फॉरेस्ट वॉच की स्थापना करता है और 2019 में यह बयासी देशों से संबंधित डेटा प्रदान करता है। उन्नीस सौ संतानवे में स्थापित एक गैर सरकारी लाभकारी संगठन भी है जिसमें कार्य सौंपे गए हैं जो कि लोगों की अनिवार्य जरूरतों को पूरा करने और विश्व स्तर पर फोकस में रहने के लिए देशों में काम करता है। कोलैबोरेटेड पार्टनरशिप और फॉरेस्ट के बारे में यह है joint call to action for forest toward 2030 launch किया गया है। इसकी उत्पत्ति को देखा जाए तो इसे संयुक्त राष्ट्र आर्थिक और सामाजिक परिषद के एक प्रस्ताव में 2001 के में स्थापित किया गया है, जो कि स्वैच्छिक और अंतर सरकारी साझेदारी है। आर्द्र भूमियाँ, तटीय भूमि और महासागर के बारे में खुले समुद्र की सुरक्षा के लिए पहले अंतर्राष्ट्रीय संधि के संदर्भ में पढ़ते हैं कि यह संयुक्त राष्ट्र में खुले समुद्र के लिए सुरक्षा के लिए एक विश्व की पहली अंतर्राष्ट्रीय संधि को अपनाया गया। यह जो संधि है यह राष्ट्रीय क्षेत्राधिकार से परे क्षेत्रों की समुद्री जैव विविधता पर अंतर सरकारी सम्मेलन को अपनाया गया है और इस संधि का उद्देश्य वर्तमान और भविष्य की पीढ़ियों के लिए महासागर के संरक्षण को दायित्व ग्रहण करना है, जिसमें साठ देशों द्वारा इसकी पुष्टि की गई है, जो कि कानूनी रूप से बाध्यकारी है। इसमें समुद्री क्षेत्र के संदर्भ में बताया गया है कि समुद्री क्षेत्र में कौन-कौन से क्षेत्र हैं जिसके अंतर्गत इसकी ये स्थिति आती है। पहला तो ये जो स्थल की जो तट रेखा है वहाँ से 12 किलोमीटर का 12 नैनोमीटर का जो प्रादेशिक समुद्र होता है उसके अंतर्गत है, जिसमें इस क्षेत्र में किसी देश की संप्रभुता का विस्तार लंबवत जल क्षेत्र, हवाई क्षेत्र और के साथ साथ समुद्री नितल और अवमृदा तक होता है। फिर दूसरा आता है 24 से मिनी नैनोमीटर का, जो कि सीमित कानूनी प्रवर्तन वाला क्षेत्र होता है। फिर इसके बाद जो मतलब कि आपका ज़्यादातर देखा जाता है तो ये 12 नॉटिकल मील एक आपकी प्रादेशिक सीमा होती है, जो अनन्य आर्थिक क्षेत्र होता है 200 नॉटिकल मील के संदर्भ में ज़्यादातर देखा जाता है। लेकिन जो आपका प्रादेशिक क्षेत्र तो 12 नैनोमीटर का है, लेकिन जो 200 नैनोमीटर का आता है उसमें ये अलग-अलग पार्ट करके डिवाइड किया गया। जैसे पहला पार्ट जो आपका आता है कि सन्निहित क्षेत्र हो गया जो कि 24 नैनोमीटर का हो गया। फिर इसके बाद आपका ये दूसरा क्षेत्र आ गया, यानी यहाँ पर विस्तारित महाद्वीपीय क्षेत्र आ गया और ये इस तरीके का क्षेत्र आ गया। तो इसको जब अलग-अलग तरीके से देखा जाता है, क्योंकि ये जो आपका जो क्षेत्र होता है तो यहाँ पर ये महाद्वीपीय मग्न तट का भी क्षेत्र होता है, ये बीच वाला, और ये जो होता है आपका ये गहरा समुद्री नितल क्षेत्र होता है।
तो इसके संदर्भ में अलग अलग तरीके से डिवाइड किया जाता है, लेकिन ज़्यादातर जो सीमा का निर्धारण किया जाता है बारह नॉटिकल मील, दो सौ नॉटिकल मील को ज़्यादा साधारण तौर पर समझते हैं। अब 200 नॉटिकल मील को किस तरीके से डिवाइड किया गया है इसके संदर्भ में जानते हैं कि एक तो अनन्य आर्थिक क्षेत्र होता है, एक खुला समुद्र के संदर्भ में होता है। अनन्य आर्थिक क्षेत्र तो आपका पूरा 200 किलोमीटर है, जिसी के अंदर भी महाद्वीपीय मग्न तट भी पाया जाता है और गहरी समुद्री नितल भी पाई जाती है। और जहाँ पर आपका विस्तारित महाद्वीपीय मग्न तट है वह आपका ये क्षेत्र होता है जहाँ पर किसी देश की संप्रभुता का विस्तार समुद्री नितल या अवमृदा के प्राकृतिक संसाधनों तक होता है, क्योंकि प्रत्येक क्षेत्र की अलग अलग स्पेशलिटी होती है, क्योंकि जिस क्षेत्र का जो भी निर्धारण किया जाता है उसी के तहत कानून लागू होते हैं, क्योंकि समुद्री सीमा के संदर्भ में ये सब होता है। और अगर आप इससे ज़्यादा जाते हैं तो आपको जो इंटरनेशनल इस, इस पे जो नियम बनाए गए हैं उसको फॉलो करना होगा। जैसे कि आपका जो तटीय क्षेत्रों में ज़्यादातर जो घटना देखने को मिलती है कि ये जो पाक जलमरुबद्ध जो है वहाँ पर ही मछुआरों की स्थिति सिर्फ भारत और श्रीलंका के संदर्भ में रहती है कि समुद्री सीमा में ज़्यादातर इसको मतलब कि आपकी जो सीमा होती है उसके बारे में पता नहीं चलता है, तो यहाँ के जो मछुआरे हैं वो दूसरे देश की ओर चले जाते हैं। जैसे भारत और श्रीलंका में ये विवाद ज़्यादातर सुर्खियों में बना रहता है। तो इसके संदर्भ में ये स्थिति देखने को मिलती है। और ये अब जो ये डिवाइडेड दिया गया है तो इसके संदर्भ में ये डिसाइड भी किया दिया जाता है कि इस क्षेत्र में किस क्या क्षेत्र प्रतिबंधित है और किस चीज़ की स्वीकृति दी गई है। ये तट और आधार रेखा में 350 नैनोमीटर से दो पच्चीस सौ मीटर की आइसोबाथ या समगंभीरता रेखाओं जो कि समुद्र से समान गहराई वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा से 100 नैनोमीटर जो भी अधिक हो इसके संदर्भ में आता है। तो ये प्रमुख अवस्थिति दिखाई गई है। अब आता है संधि के मुख्य बिंदुओं के बारे में कि इसमें लचीलेपन के मजबूत करने, प्रदूषणकर्ता द्वारा भुगतान का सिद्धांत, विवाद के निपटान से संबंधित प्रावधान होता है। इस संधि के पक्षकारों को अपने अधिकार क्षेत्र से बाहर अपनी किसी भी निर्धारित गतिविधि में संभावित पर्यावरण प्रभाव आकलन अनिवार्य होता है, जो कि महासागर प्रबंधन के लिए एकीकृत दृष्टिकोण जैसे प्रावधान के माध्यम से मार्गदर्शन प्रदान करता है। और यह दृष्टिकोण जलवायु परिवर्तन और समुद्र के अम्लीकरण के प्रतिकूल प्रभाव में निपटने के लिए एक पारिस्थितिकी तंत्र को लचीलापन बनाने पर भी मजबूती देता है। इसका जो उद्देश्य है अंतर्राष्ट्रीय जल क्षेत्र में बड़े पैमाने पर ऐसे समुद्री क्षेत्र को संरक्षित करने की स्थापना करना है जो कि खुले समुद्र में समुद्री जैव विविधता की रक्षा करे, इसके अंतर्गत आता है। अब आता है आपका कोरल रीफ ब्रेक थ्रू के बारे में। इंटरनेशनल कोरल रीफ इनिशिएटिव ने global fund for coral reefs या संयुक्त राष्ट्र हाई लेवल क्लाइमेट चैंपियंस के साथ साझेदारी में कोरल रीफ ब्रेक थ्रू की शुरुआत की है। इंटरनेशनल कोरल रीफ इनिशिएटिव जो कि राष्ट्र और ऐसे संगठनों का एक वैश्विक साझेदार होता है जिसकी स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे में की गई थी। इसमें Australia, France, Japan, Jamaica, Philippines, Sweden, United Kingdom और संयुक्त राज्य अमेरिका का स्थान आता है, जो कि दुनिया भर में प्रवाल भित्तियां तथा इससे संबंधित पारितंत्रों को संरक्षित करते हैं, जिसमें भारत सहित टोटल एक सौ एक सदस्य देश आते हैं।
अब आता है कोरल रीफ ब्रेक थ्रू के बारे में, जिसका लक्ष्य होता है कि उथले जल में उष्णकटिबंधीय प्रवाल भित्तियों में कम से कम एक लाख पच्चीस हजार वर्ग किलोमीटर क्षेत्र के विलुप्त होने से बचाना है। और इस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए कार्य योजनाएं आती हैं, जैसे प्रवाल को नुकसान पहुंचाने के लिए स्थानीय कारकों को कम करना, लचीलापन आधारित प्रवाल भित्ति संरक्षण प्रयासों को बढ़ावा देना और कुनमिंग मॉन्ट्रियल पैसिफिक जैव विविधता फ्रेमवर्क के लक्ष्य तीन के तहत 2030 तक कम से कम 30 प्रतिशत स्थलीय और अंतर्देशीय जल क्षेत्रों के समुद्री और तटीय क्षेत्रों में संरक्षित करने का लक्ष्य रखा गया है। चलिए तो जानते हैं कोरल रीफ के बारे में। कोरल रीफ जो होता है प्रवाल समुद्री अकशेरुकी जीव होता है। इनका कठोर बाहरी कंकाल कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है। प्रवाल भित्तियां जो होती हैं वो सैकड़ों ले, से लेकर हजारों पॉलिप्स नामक एकल प्रवालों के लघु समूह में बनी होती हैं। विश्व की पचहत्तर प्रतिशत प्रवाल भित्तियां पैंतालीस देशों में मौजूद हैं, जिसमें प्रवाल भित्तियों को मुख्य तौर पर Australia, Indonesia, Philippines, Maldives, Fiji, Papua New Guinea में पाई जाती है। और भारत में इनका जो विस्तार है कच्छ की खाड़ी, मन्नार की खाड़ी, अंडमान निकोबार द्वीप समूह और लक्षद्वीप में आता है। मत्स्य पालन, तटीय मत्स्य पालन पुनर्जीवित करने के लिए प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के तहत कृत्रिम मूंगे की चट्टानों को बढ़ावा दे रहा है। तो ये भारत के द्वारा प्रयास किए जा रहे हैं। अब आता है स्टेग हॉर्न कोरल के बारे में। स्टेग हॉर्न कोरल जो है वह कैरिबियन क्षेत्र में अत्यधिक संकटग्रस्त स्टेग हॉर्न कोरल या फिर प्रवाल एक जीनोम वाइड सर्वेक्षण होता है। इस सर्वेक्षण के क्रम में कोरल में व्हाइट बैंड रोग से लड़ने के लिए दस जीनोमिक क्षेत्रों की पहचान की गई है। यह जो है वह सबसे महत्वपूर्ण प्रवालों में से एक आता है, जिसे आयुषियन की क्रिटिकली इंडेंजर्ड श्रेणी में रखा गया है। और यह एल्क हॉर्न कोरल या स्टार कोरल होता है, जिसे पिछले पाँच हज़ार वर्षों में कैरेबियन प्रवाल भित्तियों का निर्माण किया गया। यह उथले पानी में घने समूह बना लेता है, जिसे थिकेट्स कहा जाता है, इसके अंतर्गत आता है। अब आता है सुर्खियों में रही झीलें एवं आर्द्रभूमियों के बारे में, जैसे डल झील जम्मू कश्मीर, भोज आर्द्रभूमि मध्य प्रदेश, कांवर झील कंवरताल बिहार, दीपोर बील असम, सुंदरबन पश्चिम बंगाल, चिल्का झील उड़ीसा, कोलेरू झील आंध्र प्रदेश और पुलिकट झील यहाँ पर आती है और बेमनार की झील है। चलिए तो एक एक करके सभी के बारे में जानते हैं कि आखिर क्यों सुर्खियों में बनी रही। पहले नंबर पर आती है चिल्का झील, जो कि उड़ीसा की है। यह वन्य जीव प्रवाहक द्वारा पक्षियों के वार्षिक ग्रीष्मकालीन सर्वेक्षण के दौरान झील में पक्षियों की अट्ठासी प्रजातियां पाई जाती हैं। चिल्का झील एशिया की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है, जो कि दुनिया का सबसे बड़ा दूसरा तटीय लैगून भी होता है और इसे उन्नीस सौ इक्यासी में रामसर अभियान में नामित होने वाली पहली अंतर्राष्ट्रीय महत्व की आर्द्रभूमि रही और यह पहली आर्द्रभूमि है जहाँ से दो हज़ार दो में मॉन्ट्रिक्स रिकॉर्ड में हटाया गया था। और कलिजाई मंदिर चिल्का झील के एक द्वीप पर स्थित है और यहाँ का जो प्रमुख आसन है इरावदी डॉल्फिन है, जो कि आयुषियन की इंडेंजर्ड स्पीसीज में आती है।
अब दूसरा आता है पुलिकट झील। पुलिकट झील जो है वह छः साल बाद की अनुपस्थिति के बाद लेसर फ्लेमिंगो को पुलिकट झील में फिर से देखा गया है। तो किसको देखा गया है पुलिकट झील में? लेसर फ्लेमिंगो को। या लेसर फ्लेमिंगो जो है वह आयुशियन की नियर थ्रेटेंड श्रेणी में आता है, जो कि अफ्रीका के उप सहारा क्षेत्र का एक दुर्लभ प्रवासी पक्षी होता है। ये आंध्र प्रदेश तमिलनाडु की सीमा पर स्थित होता है और चिल्का झील के बाद भारत में खारे जल की दूसरी बड़ी झील लैगून आती है, जो कि रामसर स्थल में भी शामिल है और इसे श्री हरिकोटा का बैरियर द्वीप इस झील की बंगाल की खाड़ी से अलग करता है। नेक्स्ट आती है जल डल झील, जो कि जम्मू कश्मीर में स्थित है। यह झील जो हजारों मृत मछलियों बहती हुई पाई जाती है, क्योंकि इनकी मृत्यु का कारण झील की अलग अलग गहराइयों पर तापमान में अंतर का होना है। यह झील जम्मू कश्मीर के श्रीनगर में पाई जाती है और इस झील इस श्रीनगर का गहना इस झील को कहा जाता है। इसका निर्माण झीलम नदी से आई बाढ़ के कारण होता है, जिसे फ्लोटिंग गार्डन कहा जाता है और कश्मीरी भाषा में राड कहा जाता है। और डल झील शिकारा नामक हाउस बोट चलाई जाती है। अब आता है भोज आर्द्रभूमि मध्य प्रदेश के बारे में, जो कि भोपाल में अपर लेक और आर्द्रभूमि के अन्य स्थलों में क्रूज नौकाओं को चलाने पर प्रतिबंध लगाती है। इसकी अवस्थिति भोपाल में है। यह भोज आर्द्रभूमि 2002 में रामसर स्थल में नामित किया गया था। ये दो मानव निर्मित जलाशय हैं, जिसमें अपर लेक और लोअर लेक आता है। बेमनाथ कोरल आर्द्रभूमि केरल, जो कि कमुम्बा फुरकोटा या पिंक ब्लूम में बड़ी संख्या में फूल खिलते हैं और इस वजह से यह कोल आर्द्रभूमि के लिए नए खतरे के रूप में उभरा है। यह केरल के खारी पानी की सबसे बड़ी झील है, जहां पर नदियों से जल की प्राप्ति होती है और मध्य एशियाई फ्लाईवे यह मार्ग पर पड़ती है। फिर आता है आपका दीपोर बील असम, जो कि असम सरकार ने दीपोर बील वाटर स्पोर्ट्स और पर्यटन संबंधी गतिविधियों को अनुमति देने के लिए इच्छा प्रकट की है। दीपोर बील यह ताजे जल की झील होती है, जिसमें असम के निचले भाग में ब्रह्मपुत्र की सबसे बड़ी बील होती है। यह झील होती है। इसे रामसर सूची में शामिल असम का एकमात्र स्थल है। इसके अतिरिक्त बर्ड लाइफ इंटरनेशनल ने इसे महत्वपूर्ण पक्षी क्षेत्र स्थलों के रूप में चयनित किया हुआ। इस यहाँ पर सफ़ेद आंख वाले pochard, glaze goose, bear pochard यहाँ पर पाए जाते हैं। अब आता है कांवर झील या कबरताल आंध्र भूमि बिहार। कांवर झील बिहार में स्थित है। इस सूखती जा रही है। यह मीठे पानी की एक प्राकृतिक आर्द्रभूमि है और इस झील को गंडक, बिया, करेह नदियों में पानी मिलता है। यह मध्य एशियाई उड़ान मार्ग पर महत्वपूर्ण ठहराव रखता है। यह गोखुर झील है क्योंकि यह एक नदी मार्ग में परित्यक्त विसर्प के झील होती है, जो कि 2020 में रामसर आर्द्रभूमि में घोषित किया गया। कोलेरू झील या आंध्र प्रदेश। कोलेरू वन्यजीव अभ्यारण्य के आसपास भूमि उपयोग और अन्य गतिविधियों की एक सूची तैयार की जा रही है ताकि इको सेंसिटिव जोन घोषित किया जाए। कोलेरू भारत में ताजे पानी की सबसे बड़ी झील है जो आंध्र प्रदेश में कृष्णा और कावेरी नदियों से जुड़ी हुई है। बुदामेरू या तमिलेरू नदियों में जल प्राप्त होती है। दोनों मौसमी नदियां हैं। यह एक रामसर स्थल भी आता है। अब आते हैं सुंदरबन पश्चिमी बंगाल के बारे में, जिसमें जलवायु परिवर्तन के कारण सुंदरबन में नुकसान और क्षति होती है। इसे ग्लोबल कॉमन्स के रूप में देखा गया। सुंदरबन बंगाल की खाड़ी के निचले द्वीपों का एक समूह होता है जो कि भारत में 40 परसेंट और बांग्लादेश में 60 परसेंट फैला हुआ है, जो गंगा, ब्रह्मपुत्र, मेघना नदियों के डेल्टा पर स्थित है और विश्व में मैंग्रोव वन सबसे बड़ा क्षेत्र होता है, जो कि सांस्कृतिक यूनेस्को विश्व धरोहर के रूप में नामित किया गया है और इसके अतिरिक्त रामसर कन्वेंशन के तहत इसे अंतर्राष्ट्रीय आर्द्रभूमि का दर्जा भी दिया गया। यहाँ जीव जंतु, एस्चुराइन मगरमच्छ, royal Bengal tiger, water monitor छिपकली, Ganga dolphin, olive ridley turtle पाए जाते हैं। और इनके संकट किसके चीज़ से है? यह क्षेत्र बाढ़, भूकंप, चक्रवात, समुद्र के स्तर में वृद्धि और समुद्र तट के क्षरण के प्रति संवेदनशील होता है। अब आता है जैव विविधता से संबंधित अन्य सुर्खियां, जैसे पहला आता है ऑपरेशन कच्छप। ऑपरेशन कच्छप जो है वह राजस्व आसूचना निदेशालय ने 955 नवजात गंगा कच्छपों को बचाया। डीआरआई ने उन्हें अपने मल्टी सिटी ऑपरेशन कच्छप के तहत अवैध वन्यजीव व्यापार पर कार्रवाई करते हुए इसे बचाया गया और दुनिया के हॉटस्पॉट में से एक आता है। और यह कछुओं तथा ताज़ा जल के कच्छपों में उन्नीस प्रजातियां पाई जाती हैं, जो कि गंगा नदी में तेरह प्रजातियां पाई जाती हैं। तो उनतीस में से तेरह प्रजातियां तो सिर्फ गंगा नदी तंत्र में ही पाई जाती हैं। डीआरआई वित्त मंत्रालय ने केंद्रीय अप्रत्यक्ष और सीमा शुल्क बोर्ड के अधीन कार्य करता है, जो कि भारत में तस्करी रोधी कार्रवाई के भारतीय सीमा शुल्क की एक शीर्ष एजेंसी है। अब आता है क्रिप्टोबायोसिस, जो जो कि हाल ही में वैज्ञानिकों ने अति सूक्ष्म कृमियों को फिर से जीवित किया हुआ है। यह कृमि क्रिप्टोबायोसिस की अवस्था में पहुंचकर छियालीस हजार वर्षों में साइबेरियन परमाफ्रॉस्ट से जुड़े हुए हैं। यह किसी जीव की वह दशा होती है जिसमें कोई जीवन का लक्षण नहीं दिखाई देता। अब आता है फैकुलेटिस पार्थेनोजेनेसिस। यह जो है मगरमच्छ के में फैकुलेटिस पार्थेनोजेनेसिस की प्रक्रिया के ज्ञात कारण उदाहरण दर्ज किए गए, जिसे यह वर्जिन बर्थ भी कहा जाता है। यह लैंगिक प्रजनन करने वाली प्रजातियों की अलैंगिक रूप से प्रजनन करने की क्षमता होती है, जो कि एक प्रक्रिया में एक मादा का अंडाणु नर शुक्राणु कोशिका द्वारा निषेचित बिना ही एक संतति के रूप में विकसित होता है और यह प्रक्रिया एक अंडे की कोशिका बनाने में अग्रगामी कोशिका में चार कोशिकाओं को विभाजित करती है, जो कि शुक्राणु कोशिका के रूप में कार्य करती है और अंडे के साथ मिलकर निषेचित होती है। पोकिलेटिव पार्थेनोजेनेसिस प्रक्रिया मछली, पक्षी, छिपकली और सांप जैसी प्रजातियों में दर्ज की गई है। अब आता है पर्यावरणीय डीएनए या ईडीएनए। पर्यावरणीय डीएनए सैंतासी वर्षों में पहली बार डी बिंटन गोल्डन मोल या क्रिप्टोक्लोरिसिस बिंटोनी का पता लगाया। यह दक्षिण अफ्रीका की स्थानिक प्रजाति है। इसे आयुसीएन की क्रिटिकली इंडेंजर्ड सूची में रखा गया और यह प्रजाति पूर्णतः दृष्टिहीन और यह भूमिगत रहती है। ये डीएनए एक ऐसी तकनीक होती है जिसमें पारिस्थितिकी तंत्र में हो रहे बदलावों की निगरानी की जाती है, जो कि सभी जीव अपने जीवन काल में या मृत्यु के बाद प्राकृतिक प्रक्रियाओं के माध्यम से अपने वातावरण में डीएनए से जोड़ते हैं। इसे ई डीएनए कहा जाता है।
अब आता है ट्रॉपिकलाइजेशन, जो कि एक अध्ययन के अनुसार जलवायु परिवर्तन के कारण तापमान में वृद्धि होने से उष्णकटिबंधीय समुद्री प्रजातीय विषुवत रेखा से ध्रुवों की ओर प्रवास करते हुए समशीतोष्ण क्षेत्र में पहुंच रही है। यह समुद्र जीवों में इस व्यापक विस्थापन को ट्रॉपिकलाइजेशन कहा जाता है, इसके अंतर्गत आता है। अब आता है भारतीय राष्ट्रीय महासागर सूचना सेवा केंद्र, जो कि हाल ही में इस सेवा केंद्र को जलवायु परिवर्तन के अध्ययन करने के लिए बंगाल की खाड़ी में दो गहन समुद्री ग्लाइडर तैनात किए गए। इसकी उत्पत्ति जो है उन्नीस सौ निन्यानवे में इसे पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के तहत एक स्वायत्त निकाय के रूप में इसे स्थापित किया गया था और यह पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के संगठन के अंतर्गत एक इकाई है। इसका मिशन है कि यह समाज, उद्योग, सरकार, वैज्ञानिक समुदाय, महासागर डेटा, सूचना एवं सलाहकार को सेवाएं प्रदान करे। अब आता है जल निकायों की पहली गणना। जल निकायों की पहली गणना के अंतर्गत आता है कि जल शक्ति मंत्रालय ने जल निकायों की पहली जनगणना की रिपोर्ट जारी की है। पहली रिपोर्ट जो है जिसका उद्देश्य देश में जल निकायों के लिए एक राष्ट्रीय डेटाबेस तैयार करना है और यह गणना केंद्र प्रायोजित योजना सिंचाई गणना के तहत छठी लघु सिंचाई गणना के अभिसरण के तहत शुरू की गई है, इसके अंतर्गत आता है। अब आता है मिष्टी। मिष्टी जो है वह पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने विश्व पर्यावरण दिवस के अवसर पर 5 जून 2023 को mangrove initiative for shoreline habitat and tangible incomes योजना या मिष्टी योजना की शुरुआत की है। इस योजना का जो उद्देश्य है भारत और विश्व स्तर पर मौजूद सर्वोत्तम प्रथाओं को अपनाकर भारत के तटीय क्षेत्रों में मैंग्रोव पुनर्नवीनीकरण और वनीकरण के जरिए मैंग्रोव वनों को पुनर्बहाल करना है और इसका वित्तीयन जो है वह 2023-24 के बजट के दौरान 100 करोड़ रुपए आवंटित किए गए थे। अब आता है नवोन्वेषी विकास के माध्यम से कृषि के लचीलेपन के लिए विभाजक क्षेत्र का कायाकल्प कार्यक्रम। यह जो कार्यक्रम है केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय ने भूमि संसाधन विभाग के सचिव ने रिवार्ड के इम्प्लीमेंटेशन सपोर्ट्स मिशन की समीक्षा की और यह कार्यक्रम विश्व बैंक द्वारा वित्त पोषित है, जिसकी अवधि 2021 से 2026 तक है और इसका उद्देश्य जल संभरण या वाटर सेट प्रबंधन के बेहतर तौर तरीकों को अपनाने में मदद करना है। अब आता है सुर्खियों में रही संस्थाएं एवं संगठन, जिसके अंतर्गत पहला आता है भारतीय वन्यजीव संस्थान। इसके भारतीय वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के तहत एक स्वायत्त प्राकृतिक संसाधन सेवा संस्थान के द्वारा उन्नीस सौ बयासी में इसकी स्थापना की गई थी। इसका जैव विविधता, इंडेंजर्ड प्रजातियों आदि के संदर्भ में वन्य जीव अनुसंधान का संचालन करना है और इसके जो अध्यक्ष हैं वह वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के प्रभारी मंत्री होते हैं और इसका जो यह देहरादून उत्तराखंड में स्थित है। डब्ल्यू आई आई द्वारा जारी की गई रिपोर्टों के संदर्भ में देखा जाए तो पहला आता है भारत में पक्षियों की स्थिति के लिए 2023 की रिपोर्ट। यह जो रिपोर्ट है वह डब्ल्यू आई आई और भारतीय प्राणी सर्वेक्षण ने भारतीय के पक्षियों की स्थिति के शीर्षक से यह रिपोर्ट जारी की है और यह रिपोर्ट भारत की प्रमुख पक्षी प्रजातियों के वितरण क्षेत्र, उनकी आबादी के रुझान और संरक्षण की स्थिति की एक आवधिक मूल्यांकन करता है। यह प्रजातियों की संख्या जिसमें कम हो गई और लंबी दूरी से सर्वाधिक 50% से अधिक गिरावट देखी गई है, इसके अंतर्गत आता है। यहाँ पर इंडेंजर्ड और क्रिटिकल इंडेंजर्ड के अंतर्गत ही प्रमुख प्रजातियों को शामिल किया गया।
अब आता है zoological survey of India. Zoological survey of India की जो स्थापना है 1916 में की गई थी। इसकी उत्पत्ति 1875 में कलकत्ता या कोलकाता में भारतीय संग्रहालय के प्राणी शास्त्र अनुभाग से हुई थी। यह पूरे भारत में जानवरों की खोज, नामकरण, वर्गीकरण, वर्णन और दस्तावेजीकरण का कार्य करता है, जिसका मुख्यालय कोलकाता में और इसे राष्ट्रीय जैव विविधता अधिनियम 2002 के तहत राष्ट्रीय प्राणी संग्रह के नामित रिपोजिटरी के रूप में घोषित किया गया। इसके द्वारा कुछ रिपोर्ट प्रकाशित की जाती है, जिसमें पहली आती है वनस्पति जात और प्राणी जात का डेटाबेस। यह भारत में अपने जीव जंतुओं के डेटाबेस में छह सौ चौंसठ जंतु प्रजातियों और वनस्पतियों के तीन सौ उनतालीस प्रजातियां इसमें शामिल हैं, जो कि यह सूची पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन के द्वारा इसे जारी किया जाता है। अब आता है भारत के पचहत्तर स्थानिक पक्षी के बारे में कि जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के नए प्रकाशन में भारत के पचहत्तर स्थानिक पक्षी के प्रजातियों के जैव भौगोलिक क्षेत्र, उनकी संरक्षण स्थिति, विशेष लक्षण, पसंद तथा परिवास आदि के लिए विवरण दिए गए हैं। और ये पादपों और जीवों में स्थानिक प्रजातियों के अनन्य रूप में एक विशिष्ट क्षेत्र में पाई जाती है, जिसमें भारत में वैश्विक पक्षी विविधता बारह दशमलव चालीस परसेंट है और इसमें आयुष्यन के संदर्भ में और इसमें स्थानिक प्रजातियों पश्चिमी घाट और अंडमान एवं निकोबार द्वीप के संदर्भ में इसकी प्रमुख प्रजातियों के बारे में बताया गया है। अब आता है world life world wide fund for nature के बारे में, जो कि एक अंतर सरकारी अंतर्राष्ट्रीय गैर लाभकारी संगठन है और इसे सौ देश इसमें कार्य करते हैं। इसका उद्देश्य ऐसे नवीन समाधान विकसित करना है जो उनका लाभ पहुंचाना है, जो समुदायों, वन्यजीवों और अन्य उन राज्यों की रक्षा करे जहां पर ये रहते हैं। इसकी स्थापना उन्नीस सौ इकसठ में स्विट्जरलैंड की मॉर्गेस स्थित मुख्यालय में विश्व वन्यजीव कोष के रूप में की गई थी, जिसमें उन्नीस सौ पचासी में इसका नाम बदलकर world wide fund for nature कर दिया गया और उन्नीस सौ उनहत्तर में इसे एक चैरिटेबल ट्रस्ट के रूप में इसकी स्थापना की गई थी, जिसका मुख्यालय इंग्लैंड में है और यह विश्वव्यापी आंदोलन अर्थ आवर का आयोजन भी करता है। डब्ल्यू ई एफ द्वारा जारी की गई रिपोर्टों के अंतर्गत आता है जैसे लिविंग प्लानेट इंडेक्स, जो कि ए लिविंग प्लानेट इंडेक्स विश्व की जैव विविधता की स्थिति का मापन करता है और यह मापन स्थलीय ताजे जल और समुद्री पर्यावास की कशूर की प्रजातियों की आबादी से जुड़ी प्रवृत्तियों के आधार पर किया जाता है। और दूसरी रिपोर्ट आती है high cost of cheap water report, जो कि इसके द्वारा जारी की जाती है। यहाँ पर आपके जैव विविधता से रिलेटेड टॉपिक फिनिश होता है। अभी तक सोचा हुआ था कि एक टॉपिक में ये चीज़ कवर हो जाएगी, लेकिन इसको बहुत अच्छे से पढ़ना जरूरी था, क्योंकि इन्वायरमेंट से हमेशा यूपीएससी में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एनवायरनमेंट में ज़्यादा सेक्शन से जैसे जैव विविधता वाला जो पोर्शन रहता है उससे ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं, क्योंकि जैव विविधता में बहुत सारी प्रजातियां होती हैं, क्या किसका क्या हुआ, प्रेजेंट टाइम में क्या स्थिति है, किस श्रेणी में क्या बदलाव हुआ, तो इसके कारण इसको ज़्यादा ही समझा के थोड़ा बड़ा करके बताया गया। अब नेक्स्ट क्लास में जो हम शुरू करेंगे वो आएगा हमारा नेक्स्ट टॉपिक संधारणीय विकास। संधारणीय विकास के बारे में पढ़ेंगे, जो कि आपका एक ही क्लास में कंप्लीट हो जाएगा। और आपका जो दो और टॉपिक रहेंगे, आपदा प्रबंधन और एक और टॉपिक है, उन दो को कवर करके एक और पार्ट में कवर किया जाएगा।
तब तक आप इस सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। पीडीएफ प्राप्त करने के लिए आप हमारे Telegram channel UPSC PSC with Deeksha को ज्वाइन करें, जहां पर आपको पीडीएफ प्राप्त होगी। एक इसके एनवायरनमेंट के साथ साथ आपको पॉलिटी, इकोनॉमी और साथ ही साथ आपकी जो मंथली मैगजीन चलाई जा रही है उसकी भी पीडीएफ प्राप्त हो गई है। और आपको जो भी अपडेट इस चैनल पर दिए जाएंगे तो वो आपको उस टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे। धन्यवाद।